सुप्रभात छात्रों, आज हम लोग इस वीडियो में क्लास 9th Hindi क्षितिज का अध्याय एक, जो कि पाठ था साखियाँ, उसका आगे दोहा का अर्थ देखेंगे, जिसमें से तीन दोहा का अर्थ मैंने प्रीवियस वीडियो में लिखवा दिया था, समझा दिया था। आज हम लोग देखेंगे इसके आगे और कुछ दोहों का अर्थ। तो देखिए ध्यानपूर्वक, पहले पाठ्यपुस्तक की पंक्तियों को देख लेते हैं। देखिए तीन तक क्लियर था, चौथा से देखते हैं। पखा पखी के कारणे मतलब पक्ष विपक्ष के कारण, सब जग रहा भुलान। यह संसार भूल भुलैया में पड़ा हुआ है, भूल रहा है। निरपख होई के हरि भजय, निरपख का अर्थ निष्पक्ष, निष्पक्ष होकर जो हरि का भजन करेगा, सोई संत सुजान, वही वास्तव में संत है, वही वास्तव में जीवित है। जीवित मतलब कि एकदम आत्मा से जीवित, ठीक है। उसके आगे देखते हैं, हम इसका अर्थ तीनों का लिखवा देंगे अभी। देखिए पहले मैं पंक्तिबद्ध तरीके से बता दे रहा हूँ। हिंदू मुआ राम कही, मुसलमान खुदाई। हिंदू लोग मुझे मरने पर राम राम कहते हैं, जबकि मुसलमान खुदा खुदा करते हैं। कहे कबीर सो जीविता, लेकिन कबीर दास कहते हैं कि वास्तव में वही जीवित है जो दोहों के निकट न जाए, जो इन दोनों के निकट नहीं जाता है। दोनों के निकट जाने का नहीं जाने का मतलब क्या होगा? जो कि अपने आप को एकदम ईश्वर के करीब समझता है और उसकी नज़रों में ईश्वर एक ही है, अल्लाह एक ही है, ठीक है। आगे देखते हैं। काबा फिरी काशी भया राम ही भया रहीम। मतलब होता है कि काबा जो कि मुसलमानों का एक पवित्र तीर्थ स्थल होता है, काबा ही बदल कर कभी काशी हो जाता है, कभी राम ही रहीम हो जाते हैं। जी ठीक उसी प्रकार जी जैसे कि आटा को पीसने के बाद, ये उदाहरण दिया गया है एक प्रकार से। देखिए जैसे आटे को पीसने से मैदा बन जाता है, जबकि दोनों गेहूं का ही रूप होता है। इसलिए चाहे आप काशी जाएं या काबा जाएं, राम की पूजा करें या अल्लाह की इबादत करें, हर हालत में आप भगवान के ही करीब जाएंगे, ठीक है। तो मैं पहले अभी जो ये तीन दोहा समझाया हूँ, इसका अर्थ आप लोग को दिखा देता हूँ, ध्यानपूर्वक लिख लीजिएगा और याद कर लीजिएगा। देखिए चौथा चौथा दोहा था, पखा पखी के कारणे सब जग रहा भुलान, निरपख होई के हरि भजय सोई संत सुजान। अर्थ है एक विचार या दूसरे विचार या धर्म का पक्ष लेने के चक्कर में दुनिया भूल भुलैया में पड़ी रहती है। जो निष्पक्ष होकर ईश्वर की पूजा करता है वही सही ज्ञान पाता है। दूसरा है दूसरा है कि हिंदू मुआ, ध्यान से देखिएगा, हिंदू मुआ राम कही मुसलमान खुदाई, कहे कबीर सो जीवता जो दूहू के निकट न जाई। अर्थ है कि हिंदू लोग मरने पर मुझे राम कहते हैं और मुसलमान खुदा कहते हैं। सही मायने में वही जीता जो इन दोनों से परे मुझे ईश्वर समझता है, मतलब ईश्वर को एक समझता है, क्योंकि ईश्वर एक है और विभिन्न धर्मों की परिभाषा व्यर्थ है, बेकार है। अगला देखते हैं छः नंबर कि काबा फिरी काशी भया राम ही भया रहीम, मोट चून मैदा भया रहा कबीरा जिम। काबा मुसलमानों का पवित्र तीर्थ स्थल ही बदल कर काशी हो जाती है और राम ही रहीम होते हैं। यह वैसा ही होता है कि जैसे आटे को पीसने से मैदा बन जाता है, जबकि दोनों गेहूं के ही रूप होते हैं। इसलिए चाहे आप काशी जाएं या काबा जाएं, राम की पूजा करें या अल्लाह की इबादत करें, हर हालत में आप भगवान के ही करीब जाएंगे। तो हम लोग आगे देखेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे का दोहा का अर्थ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।